हेलो दोस्तों, आज हम लोग बहुलक निकालना सीखेंगे, बहुलक मोड निकालना सीखेंगे। तो चलिए आपको दिखा होगा कि ये आपके समूह वाला बहुलक कैसे निकालते हैं। तो ये आपके वर्ग और बारंबारता आपके क्वेश्चंस या प्रश्न में दिए रहेंगे। तो इसे अब आप सॉल्व करना है कि आप बहुलक कैसे निकालें इस वाले समूह का। तो आपके वर्ग दिए रहेंगे, जीरो से बीस का बारंबारता दस दिया हुआ है, बीस से चालीस का पैंतीस दिया हुआ है, और चालीस से साठ के बीच का वर्ग का बारंबारता बावन दिया हुआ है, और साठ से अस्सी के वर्ग के बीच का जो बारंबारता इकसठ दिया हुआ है, और अस्सी से सौ के बीच में थर्टी एट दिया हुआ है, और सौ से एक सौ बीस के बीच के बारंबारता को कितना उनतीस दिया हुआ है। तो बहुलक निकालने का तरीका यहाँ पे ये देखना कि जो बारंबारता सबसे ज़्यादा दिया हो, जो बारंबारता सबसे ज़्यादा दिया हो उसे क्या मान लेना, एफ वन मान लेना। क्या मान लेना, एफ वन मान लेना। उसके जस्ट ऊपर वाला क्या मानना, एफ नॉट मानना, और इसके जस्ट नीचे वाला क्या मानना, एफ टू मानना। यही मानना है, यही मानना है। और अब आगे क्या करना है वो देखिएगा, इसके जो जस्ट एफ वन जो सबसे ज़्यादा बहुलक बारंबारता होगा उसके जस्ट सामने वाला ये क्या कहलाएगा, बहुलक वर्ग कहलाएगा। क्या कहलाएगा, बहुलक वर्ग कहलाएगा। बहुलक वर्ग जो हो जाएगा, बहुलक वर्ग, बहुलक वर्ग जो होगा यहाँ पे वो क्या हो जाएगा, आपके साठ से अस्सी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, साठ से अस्सी हो जाएंगे। तो इसका लोअर लिमिट जो होगा, लोअर लिमिट क्या है, लोअर लिमिट क्या है, एल, लोअर लिमिट एल कितना है, जो आपके कम सीमित वाला जो है, कम सीमित कितना है आपका साठ है। और देखो जो वर्ग का साइज है आपकी क्लास साइज, वो दोनों में अगर डिफरेंस करेंगे तो क्या अस्सी माइनस साठ करेंगे तो कितना होता है, ये बीस आता है, और यही बीस क्या है आपका एच है। एच को बोलते हैं वर्ग अंतराल या क्लास साइज। क्या बोलते हैं, क्लास साइज, वर्ग साइज बोलते हैं। एच पता चल गया, एफ वन पता है, एफ नोट पता है, एफ टू पता है। तो यहाँ से अब हम पढ़े होंगे बहुलक बराबर। बहुलक का एक सूत्र होता है, ये सूत्र अब आपको याद रखना है। क्या होता है बहुलक का सूत्र, बहुलक बराबर, बहुलक बराबर होता है, बहुलक बराबर होता है L plus L plus L plus F one minus F naught by two F one, two F one minus F naught minus क्या होता है, एफ टू होता है, इंटू क्या होता है, इंटू क्या होता है, गुना क्या लगाना है, एच लगाना। बाकी कैसे सॉल्व करेंगे, बोडमास का नियम से। कैसे सॉल्व करेंगे, बोडमास का नियम से। ये फार्मूला याद रखना है। क्या याद रखना है, आप देखिए बहुलक बराबर क्या होता है, L plus L plus F one minus F naught by two F one minus F naught minus F two into क्या होता है, एच होता है। तो ये फार्मूला आपको अब याद रखना है। तो अब यह बहुलक बराबर क्या होता है, एल के बराबर क्या है, साठ है, साठ रखिए सर, प्लस आपके एफ वन क्या है, एफ वन आपका सिक्सटी वन है, सिक्सटी वन रखिए, माइनस एफ नॉट कितना है, फिफ्टी टू है सर, फिफ्टी टू रख रहे हैं, बाई बाई क्या टू इंटू एफ वन कितना है, एफ वन आपका इकसठ है, इकसठ रखिए, माइनस मैं एफ नॉट कितना है सर, बावन है, बावन रखे, माइनस माइनस क्या एफ टू, एफ टू कितना है सर, थर्टी एट है, अड़तीस है, अड़तीस रखे, इंटू क्या है, इंटू एच, एच का वैल्यू क्या निकाले सर, ट्वेंटी निकाले। आप पहले क्या करेंगे, ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे सर, ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये साठ प्लस एसी हो जाएगा, साठ प्लस हो जाएगा। ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो इकसठ में बावन जाएगा, इकसठ में बावन जाएगा तो क्या बचेगा, नौ बचेगा सर, नौ बचेगा। नीचे क्या एक सौ, एक सौ कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। एक सौ बाईस में आपका कितना आ जाएगा सर, एक सौ बाईस में आपका कितना जाएगा, एक सौ बाईस में आपका नब्बे चला जाएगा, एक सौ बाईस में नब्बे चला जाएगा, क्योंकि बावन माइनस बावन और माइनस अड़तीस कितना हो जाएगा, माइनस आपके नब्बे हो जाएगा। तो आपके एक सौ बाईस में नब्बे जाएगा तो कितना बचेगा आपका, बत्तीस बचेगा सर, बत्तीस इंटू क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। अब आगे क्या हो जाएगा सर, देखिएगा, साठ प्लस क्या हो जाएगा, साठ बीस नब्बे एक सौ अस्सी हो जाएगा सर, एक सौ अस्सी बटा बत्तीस हो जाएगा। आप इसे डिवाइड करेंगे सर, तो इसे डिवाइड करेंगे तो देखिएगा कैसे हो जाएगा, ये आपकी आठ चौक बत्तीस क्या होगा सर, आठ चौक बत्तीस होगा और पैंतालीस चौक एक सौ अस्सी होगा, पैंतालीस चौक क्या हो जाएगा, अस्सी। तो आगे इसे क्या आ गया सर, देखिएगा आपके जो आएंगे क्या हो जाएगा, sixty plus sixty plus forty five by eight आएगा। आप फोर्टी फाइव बाई एट को डिवाइड करेंगे तो एट बार में तो क्या हो जाएगा, एट फाइव जा फोर्टी, एट फाइव जा फोर्टी, क्या बचा, फाइव बचा, फाइव में एक पॉइंट बैठा, जीरो बैठाएंगे तो क्या पॉइंट देंगे, तो आपका क्या हो जाएगा, एट सिक्स जा आठ छक अड़तालीस, आप क्या दो बचेगा, एक जीरो पे पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, क्या बचेगा अब चार बचेगा, फिर एक जीरो देंगे, आठ पले आठ पचे चालीस, तो क्या आ गया यहाँ से देखना, साठ प्लस साठ प्लस पाँच पॉइंट छः दो पाँच, आप क्या हो जाएगा जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटी फाइव, पैंसठ पॉइंट छः दो पाँच आपका क्या हो जाएगा, बहुलक हो जाएगा। इसका बहुलक कितना हो जाएगा, पैंसठ पॉइंट सिक्स दो पाँच हो जाएगा। तो इस तरह से हम बहुलक निकालते हैं सर, आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।